प्रदानलंटरी नरेंद्रा मूदी मैच जब टीम इंडिया हार गई तो इसके बाद प्रदानलंटरी ड्रेसिंग रूम में गए और ड्रेसिंग रूम में जाकर उन्होंने खिलारियों को ढानस्मन आया, उनसे मुलाकात की और उन्हें ये भरोसा दिलाया कि पुरा देश उन मुझी ची की जो सरकार आई है उसमें सिर्फ यह देखा जाता है कि आपकी काबलियत किया है और अगर बाके में आप काबिल है तो आपको हम यहां बिठाएंगी यहां और उन्होंने मॉहमाद समी के नाम से स्टेडियम बना दिया मैं काबलियत रखिये ना शामी की पर्फॉर्मंस की अप्रिसियेशन पर जो उस इलाके के जो उस एरिया के सीम है उन्होंने विलेज है सहासपूर अम्रोहा में यह विलेज है और वहां पर शामी के नाम से पूरा स्टेडियम बनाने की व अगर वो एक जैसा समझती है तो वो टीम में उनकी है वरना वो किसी भी प्लैटफॉर्म पर उन्हें आगे ना आने देते परबाद हो गया है उसके बाद रोही सर्मा रोते हुए निकले यह ऐसा टाइम था कि हम नहीं सो सकते कि हमारा हीरो इस तरह रोते हुए दिखे गा लेकिन इसके बाद पीम मोधी ड्रेसिंग रूम में जाकर सभी को आशवाशन दिया पीम मोधी ने मौमद श्रमी को रोते दे तीम राइट फॉम दफस्ट मैच और कल फाइनल तक बहुत अच्छा केली फाइनल आया फाइनल में एक टीम ने जीतना एक ने अच्छा केला इसलिए इंडिया को हरा पाई हमारी टीम टॉप फूर में जगा नहीं बना से की उनकी टॉप टू में चली गई रनर अप टीम हारना एक टीम ने था या अस्ट्रेडी आर ता या इंडिया आर था दोनों ना जीत सकते थे ना दोनों हार सकते थे तो ये तो जिन लोगों का खाब मकार का वो जिसे कहते हैं नकि Brazilian के आर आर आस्ट्रेडी आप कुंसा मतलब आप आपके लिए बड़ा वो आया हुआ कि इंडिया नहीं जीता, इंडिया से आपको क्या तकलीफ है, सबसे बड़ी बात तो यह है, कि अगर इंडिया जीत जा था, मुझे इस लिए खुशी थी, कि मेरे एशिया की टीम जीती, और नरिंद्रा मुदी साहब उनके ड्रिसिंग रूम में गए, उनको शामी को जैसे ग को उतरा, चांद के उपर, और उस जगह उतरा है, जहां पर आज तक किसी ने अपना मिशन होता रहा ही नहीं, किसी दुनिया की टाकत ने नहीं होता रहा, बाकी यंग्स्टर आएंगे, शामी आएगा, सिराज आएगा, बुमर आएगा, शुमन गिल आएगा, शर्यास आए को अगुशार पॉर चांद की शलाओ का बाएगा, पश्क्राइगा, ब्राइग इसे कोई नहीं प्तू धएँ भारत कीमसल्मानों को ने जा और है, दभाया जा वाया पतन है, या उनको परिशान किया जा रहा है, उनके मुह से रोटी चीना जा रहा है, सब जूट बाते है अगर बाके में आप खाबिल है तो आपको हम यहां बठाएंगी यहां साहसपूर गाउं का इतना चोटा सा उत्तरप्रदेश साहसपूर गाउं का अम्रोहा डिस्ट्रिक का एक किसान का बेटा है और उत्तरप्रदेश के योगी महराची नेगे अनौंस कर दिया है कि शमी के विलेज में समी के गाउं में समी स्टेडियम बनेगा जहां पर वो बच्चे सीखेंगे जिनको कोई फैसलेटी नहीं है जिनके पास कोई पैसे का क्योंकि किसी प्रोफेशन को सीखने के लिए बहुत पैसे की जरूरत होती है तो वहाँ पर फ्री ओफ कॉस्ट में उन बच्चों को सिखाया जाएगा जो करकेट में बहुत तरचस्पी रगते हैं बर विकॉज बच्रों को ट्रेनिंग दी जाएगी और बड़े बड़े प्लेयर जा करके ट्रेनिंग देंगे यह वही योगी जी है जिनके बारे में नाजाने कितनी जूटी अफवह पाकिस्तान में और भारत के मुसल्मानों ने पहलाई कि योगी जी तो मुसल्मानों को पसंद नहीं क रहास पूर म्रोहा में विलेज है और वहां पे शामी के नाम से पुरा प्राइडियम बनाने की नाम इप्लिकेशन डालती है So this is how we appreciate our heroes and this is how we uplift our heroes अब बरदस्तायः कितनी motivation है वहां पे रहने वालों कि भी रहाइश के लिए लिए तो स्टेडियम बनाने के एक बाद भी मुहमाद शामी के नाम पहे है अब मैं अगर यह सोचते हूं कि जहां-जहां हमारे लड़कों ने परफॉर्मंसेस की वर्ल स्टेज पे ऐसी परफॉर्मंसेस आई अगर उनका पे सोच कि उनके इलाकों में स्टेडियम बना देए है तो आज हमारे पास कितने सारे इ surrounds हमारे डिलकुल यह भी है होना चाहिए हमारे जो लिए वोर्ल क्लास थे और ऑफ बड़कों बढदी पर्फॉर्मंसेस दी वो इसने अभी शामी अभी केल रहा है और सकलैंज इतनी परफॉरमस तो कभी नहीं दी उसने लेंगे उसके बाब जी उसको रिस्पेक्ट दिया उन्हों उसके शेहर में स्टेडियम अनॉंस कर दी और इंडिया के स्टेट के सीम है योगी जी उन्हेंने अनॉंसमेंट किये क किसी भी गरीब को या किसी भी निचले तब के बंदे को उठा के सूपर स्टार कैसे बनाना है जब वो बंदा अपनी ले में आ जाता है तो पूरी इंडस्ट्री जो है उसके इर्दगिद कटियो रेती है और उसको उसके उस पीक लेवल पे ले जाते हैं और उसके पास को ऐसा त्यार करते है कि वो अपना टैलेंट जो है वो सब के सामने पेश करता है ठीक है इसी तरह ही मुहमद श्रमी के साथ हुआ है दो साल बाहर रहने के बाद जैसे मुहमद श्रमी ने स्ट्रगल किया है अपने घर में चार तरह की पिच्छिस मना कर बीच मे जैसे उस बंदधें ने स्ट्रगल किये और जैसे उसने अपनी बॉलिंग को ब्लीव किया बिलीव में ऐसा सद्रीयों में सेंचेरिस में एक या दो बार भार नहीं होता हम कहते हैं हम नमजएनार हैं का भी इंशिस्ट करने हैं अ उन्होंor लिए पृटियों जुक्र हैं हम अगर वो एक जैसा समझती है तो वो टीम में उनकी है वरना वो किसी भी प्लैटफॉर्म पे उन्हें आगे ना आने देते मुसल्मानों